जी कौन वासे हमद? आपके शोहर का कातिल जी नहीं हमाद की किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी तो आपके ख्याल में वासे हमद ने आपके शोहर को क्यों मारा? जी मैं नहीं जानती मैं और हमाद उस चक्स को जानते भी नहीं थे क्या आप मुझे तफसील से बता सकती है आप और अम्माद वहां क्या करने गए थे हम इसे किराय पे दे देंगे क्योंकि जब तक यह फाली रहेगा तो अम्मी कोछ एन नहीं आएगा मेरा क्या है मेरे लिए तो मेरी सारी काइनात आप लिए ग्लाव संत। तिनका तिनका जोड़ के हमने अपना छोटा भाद लिया था जब अपनों मुस्तक्बिल सोचा था अपनी खुशियां सोची थी सोचा था कि झब तक हाला ठीकने हो जया थे उस घर को हम किराय पे चड़ा देते हैं बस वहा हम कि अपने घर का मौाइना करने गए थे कि कोई कि कोई मरम्मत की चीज करनी हो था महाँ पर कर दें कितना खुश थे हम दोनों कितनी प्लाइनिंग कर रहे थे बस अपने अपने घर से निकलें कि कि अचाना गोलिया चलने लग गई कि अभी अभी हम समझ इनी पारे थे कि उसमें से एक गोली आकर माथ को लग गई कि मैं सब कुछ कटा हुआ कि मतलब के वासे हमद आपके शोहर को मारने के अरादे से नहीं आया था यह वाक्या हदसाती तोर पे पेशाया मैं नहीं जानती कि मैं नहीं जानती कि वो आद्मी वहां क्यों और किसली आया मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि उसने मेरे सर पे से सायबान चीन लिया है मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि उसने मेरी हस्ती बहस्ती जिंदगी उजार दी है मुझसे मेरा घीन लिये, मेरा शोर छीन लिये